मुंबई, हिंदुस्तान का दिल और हिंदुस्तान के इस दिल ने आज तक कई बार से है इसकी शुरुआत हुई थी 1993 सीरियल बॉंब ब्लास्ट से फिर 2002 बस ब्लास्ट, 2006 ट्रेन ब्लास्ट और 2008 ताज, 26 ग्यारं बगर मुंबई पर उनका सबसे बड़ा वार अब भी होना बगी था और इस वार को रोकने की जिम्मेदारी थी मुंबई आंटी टेर्रिस्म स्कॉर्ट के एक युथा की मुंबई पुलिस पासपोर्ट पे रिलिजन देखकर गोली नहीं चलाती क्रिमिनल रिकॉर्ड देखकर ठोक दिया हमारी इंटलिजन्स के हिसाब से तुम्हारी तरह 40 लोग और हैं जो लशकर के स्लीपर सेल बनकर हिंदुस्तान में सालों से रह रहे हैं अभी उनका वक्त आया नहीं जब वक्त आएगा तुम्हें उन्हें धूनने की जरूरत नहीं पड़ेगी तुझे धून लिया तेरे बाकी साथियों को भी धून लेंगे 93 में एक टन आर्डी एक्स आया था जिसमें से सिर्फ 400 किलो इस्तमाल हुआ और पूरा मुंबई हिल गया 600 किलो आज भी कही दफन है हिंदुस्तान ने मेरी किसमत पदली अब मैं हिंदुस्तान की किसमत पदड़ दूगा मेरे बच्चे पीवी अबू को सिंदा चला दिया उन लोगोंने हम आनता हूं कि तुमारे साथ जो कुछ भी हुआ वो गलत था लेकिन तुमने भी तो सेखड़ो मासूमों की जाने ले ले उसका क्या रुप जाए जेहन में और भी पुलीस आफिसेज अपना काम कर रहे हैं लेकिन कोई भी ड्यूटी के लिए अपनी बच्ची की जान खत्रे में नहीं डालता है इंटलिजन्स प्यूरो की थेयरी शायद सही है लशकर का अगला टारगेट मुंबयो का सूरिया वो लोग कब आएंगे यह में नहीं जानता पर वो आएंगे ज़रूर इस बार आएंगे ना तो देख लेंगे सालों को क्या करें सार शिवगर चलें यह काम एक ही कमी ना कर सकता है इधर अलग लेवल का धनली चल रहा है सार यह लोग साथ गाड़ी में बॉम फिट की है जिस कोली से तू मरेगा उसके ओपर आईसा बड़े में लिखाऊंगा Made in India अक्खा पबली को मालू है कौन आने वाला है तेरे को नहीं मालू गाड़ी आसा हमेशा घुमा की क्यों आता है और तू हर बार हेलिकॉप्टर पर क्यों लटकता है किसका ज्यादा बड़ा है एंट्री कोई फरक नहीं पड़ता है चलो अभी आप जानते हैं कोन है नाइम खान तीस साल इमानदारी से पुलिस के डूटी किया है इन्होंने और अब इनका बेटा अबास हमारे आंटी टेररिजम स्कौड का एक होनार आफिसर है ये है हिंदुस्तान के मुसल्मान आफिस्तान कर प्रेज्टी से प्रेज्ट से राइम प्रेज्टान के मुसल्मान प्रेज्ट है झाल झाल